कैसे प्ले कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल तरीका है। यूट्यूब की कोई भी वीडियो आप लाइव भी चला सकते हैं एंड प्लस लाइव मतलब लाइव स्ट्रीम भी चला सकते हैं और प्लस यूट्यूब की कोई भी वीडियो को अपनी पुरानी किसी वीडियो को या अभी जो अपलोड भी की है उसको कैसे आप इसमें शो कर सकते हैं। तो let's take a demo first. So आप देख सकते हो मैंने इसमें अपनी वीडियो इंटीग्रेट किया है, how to integrate payment gateway in YouTube और सॉरी इन android ऐप या राइट। तो आप देख सकते हैं ये प्ले हो रही है बहुत ही अच्छे तरीके से, आप इसको फुल भी कर सकते हैं। तो देख सकते हैं कि मुझे थोड़ी सी मुंडी टेढ़ी करनी पड़ रही है वीडियो देखने के लिए। अरे अब एमुलेटर घुमा लेते हैं या राइट। तो जैसा कि आप देख सकते हैं वीडियो कितनी प्यारी प्ले हो रही है, ठीक है। तो चलो इसको वापस स्क्रीन में लेके आते हैं और इसको भी सीधा करते हैं। हो गया बेटा सीधा, हाँ ये सीधा हो गया, राइट। सो चलिए इसको कैसे बनाते हैं देखते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले आपको क्या करना है, चैनल सब्सक्राइब वो तो कर लिया होगा, ठीक है। एंड उसके बाद सिंपल स्टेप है, आप ये है आपका YouTube player Flutter 8.1.0, right. So आपको यहाँ पे इसको कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद ये जैसे आपको पब डॉट डेव भी पता होगा, मैं हर वीडियो में बताता हूँ। एंड अगर आपने ये प्लेलिस्ट फॉलो नहीं की है तो प्लेलिस्ट फॉलो कर लो, काफ़ी वीडियो है इसके अंदर Flutter से रिलेटेड, ओके, बहुत हेल्प मिलेगी आपको कोड करने में, ठीक है। तो सबसे पहले फिर हमें जाना है pub dot specific dot Y M L में, जैसे कि हमारे पास जाते हैं, ठीक है। एंड यहाँ आपको जाना है ये राइट, यहाँ पे ये आप देख सकते हैं कपर्टिनो आइकन्स में डिपेंडेंसी आपको ऐड करनी है ये वाली, ओके। एंड then उसके बाद pub get and pub upgrade. आप यहाँ से टर्मिनल से भी ये कमांड चला सकते हैं, बट यहाँ पे जब ऑप्शन आ रहे हैं तो क्या ही दिक्कत है, ठीक है। एंड फिर उसके बाद चलते हैं हम मेन डार्ट के अंदर। एंड मेन डॉट डार्ट में जाने से पहले आपको दो सेटअप और करने पड़ेंगे android के लिए। लाइक ये iOS एमुलेटर में तो सही चल रहा है, android एमुलेटर रियल डिवाइस या किसी के लिए भी आपको जाना है build dot Gradle and local dot properties में। तो सबसे पहले लोकल डॉट प्रॉपर्टीज़ में जाके आप Flutter के अंदर मिन एस डी के वर्जन को 20 कर देंगे, ठीक है, क्योंकि इससे पहले का डिवाइस भी चल, चल भी नहीं रहे तो। एंड देन यहाँ पे एक कमांड है मिन एस डी के वर्जन को, सो आपको इस लाइन से रिप्लेस कर देना उसको, राइट। मैं दिखाऊँ कौन सी लाइन थी वाली, इसी लाइन से रिप्लेस कर देना है, ठीक है। तो इसको कमेंट कर दो या नहीं भी करो तो भी चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, बट कमेंट कर देते हैं अपन तो, ठीक है। एंड देन उसके बाद हमें जाना है फिर मेन डॉट डार्ट के अंदर, ठीक है। एंड मेन डॉट डार्ट के अंदर ये कोड मैं आपको गिटहब में गिटहब के अंदर डाल दूंगा या डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो वहाँ से आप इसको कॉपी कर सकते हैं, या मैं तो कह रहा हूँ यार खुद से टाइप करो, ज़्यादा अच्छी चीज़ है, ठीक है। तो सिंपल ये Flutter की विजिट है, ठीक है। यहाँ पे मैंने डेमो ऐप रख रखा है इसका नाम, ठीक है। एंड देन उसके बाद हम चलते हैं यहाँ पे सबसे पहले विजिट के अंदर ही चलते हैं क्या क्या चल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले YouTube player का मैंने डायरेक्ट कॉन्टेक्स्ट रिटर्न कर दिया है। आप इसमें सेंटर, बॉडी या जो आपको इसमें और विजिट लगाना है आप लगा सकते हो, या आपको जो भी अपना यूआई डिज़ाइन करना है, ठीक है। तो YouTube player आ गया। एंड YouTube player के अंदर आपको सबसे पहले प्लेयर डिफाइन करना है, YouTube player डिफाइन करना है, ये तो बिल्डर है उसका। एंड यहाँ पे आपको कंट्रोलर डिफाइन करना है। कंट्रोलर लाइक जो हमें फंक्शनैलिटी देता है, लाइक हमारा यूआई तो जो भी हम यहाँ से बना लेंगे विजिट से, बट उसके अंदर जो फंक्शनिंग होगी उसके लिए हमें कंट्रोलर डिफाइन करना पड़ता है। तो सबसे पहले कंट्रोलर पे चलते हैं।
तो यहाँ पे आपको क्लास को एक्सटेंड जहाँ पे हम कर रहे हैं वहाँ पे आपको यूट्यूब प्लेयर कंट्रोलर को डिफाइन करना है। एंड ये एक स्टेटफुल है विजेट, आप स्टेटलेस भी बना सकते हैं, ठीक है। अब इस कंट्रोलर के अंदर क्या क्या है, तो ये वेरिएबल डिफाइन कर दिया। अब हम गए इनिट स्टेट के अंदर, जैसे हमारा ऐप इंस्टेंटिएट होता है, ठीक है। कंट्रोलर के अंदर यूट्यूब प्लेयर कंट्रोलर एंड यहाँ पे इनिशियल वीडियो आईडी आपको डालेंगे। यहाँ से आप एक वेरिएबल भी पास करा सकते हो, जैसे मैं कोई अगर स्ट्रिंग में वीडियो आईडी का वेरिएबल बना के यहाँ पे पास कर दूँ तो वो भी आप कर सकते हो, बट यहाँ पे मैंने डायरेक्ट यूट्यूब वीडियो आईडी पास कर दी है। एंड यूट्यूब वीडियो आईडी आपको कैसे मिलेगी, YouTube dot com watch V and उसके बाद जो आईडी आती है, ठीक है। तो आप यूट्यूब पे जाके भी कॉपी क्लिक कर सकते हैं ऐसे। एंड then उसके बाद यहाँ पे आपको कुछ फ्लैग्स डिफाइन करने हैं, जैसे कि आपको कुछ कंट्रोल पहले से ही अगर डिफाइन करने हैं प्ले होने से पहले, या फिर आप कह सकते हो इनिशिएट होने से पहले, तो ये फ्लैग्स हैं। ऑटो प्ले फॉल्स, अगर आपको जैसे ही ऐप स्टार्ट हो तो अगर वीडियो प्ले करनी है तो आप इसको ट्रू कर सकते हैं, मैं ट्रू करके दिखाता हूँ। म्यूट करना है जिससे वो साइलेंट रहे, एंड इज लाइव को फॉल्स रख दीजिए, ठीक है। तो ये आपका कंट्रोलर डिफाइन होगा और ये आपको प्लेयर से पहले ही डिफाइन करना है। उसके बाद यहाँ पे कुछ कंट्रोल्स हैं, show videos progress indicator true, progress indicator अगर आपको दिखाना है उसके लिए, एंड ये प्रोग्रेस इंडिकेटर का कलर है, आप कुछ भी कर सकते हैं, जैसे मैं ब्लैक भी कर सकता हूँ, इसको रेड कर देते हैं यूट्यूब है ना। एंड उसके बाद प्रोग्रेस कलर में आप देख सकते हैं एम्बर ही एम्बर है, मैं रेड कर देता हूँ इसको, एंड रेड एक्सेंट थोड़ा सा लाइट उससे, राइट। एंड उसके बाद ये यहाँ पे आप देख सकते हैं स्कैन फोल्डर में मैंने टाइटल डिफाइन किया है, ये एक यूट्यूब प्लेयर सिंपल है। बॉडी के अंदर मैंने डायरेक्ट ये प्लेयर की विजिट डिफाइन कर दिया। आप इसको इसके बाहर भी कर सकते हो या एक फंक्शन भी बना सकते हो और फंक्शन को भी इसमें डायरेक्ट डाल सकते हो, ओके। तो इसको मैं लाइव ही कर लेता हूँ, वैसे लाइव रिलोड करने की जरूरत नहीं है। सो आप देख सकते हैं रेड हो गया, पहले येलो था, ओके। एंड ये वीडियो चल रही है और कोई क्वेरी एंड कुछ नहीं है इसके अंदर, ठीक है। आपको सिंपल ये सबसे पहले पब, पब वाइवल के अंदर जाना है, वहाँ पे इसको डिफाइन करना है एंड जो मैंने बेसिक चेंजेस बताए android के लिए, वो आपको बेसिक चेंजेस android के लिए करना है, ठीक है। ओके फ्रेंड्स, तो ये थी हमारी यूट्यूब प्लेयर की वीडियो। अगर इसमें कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेश्चन हो या कहीं भी स्टक हो आप, तो कमेंट करो, फॉलो करो Instagram पे एंड अपनी क्वेरी आप कहीं भी पूछ सकते हो। और अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करो, शेयर करो एंड अगर Flutter के अंदर आपको कोई भी इशू हो तो आप मुझे कभी भी मैसेज कर सकते हो या फिर कमेंट कर सकते हो, ठीक है। एंड उसके अलावा गाइज, अगर आपने अभी तक Instagram पर मेरा पर्सनल पेज फॉलो नहीं किया है, एक्चुअली पर्सनल नहीं है बट ये ट्रैवल अकाउंट है मेरा, सो प्लीज़ इसमें थोड़ी सी हेल्प कर दो यार फॉलो बढ़ाने में, ठीक है। तो ट्रैवल से रिलेटेड कंटेंट आपको इसमें मिल जाएगा, सो मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।